एंड गाइज यहाँ पे मैं डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ क्योंकि यहाँ पे हमारी टीम भी हंस रही है। गाइज ये कोई भी है ना स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। कहाँ तो विनर बनाओ इसको, कहाँ तो बनाओ, कुछ है ही नहीं इसमें। आपकी मर्जी है गाइज, परचेस करना है करो, नहीं करना है नहीं करो, बट गाइज वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना। तो हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? I hope यहाँ पे सभी लोग बहुत ही बढ़िया रहोगे। एंड यस, आप देख सकते हो हमारे पास है यहाँ पे Amazfit Bip 3। Guys कुछ टाइम पहले हमने अमेजोन से इसे ऑर्डर किया था जब ये लॉन्च हुआ था, एंड टाइम नहीं मिला गाइज एक्चुअली वीडियो शूट करने के लिए। एंड गाइज इसे मैं यूज़ कर रहा हूँ पिछले कुछ टाइम से, एंड मुझे ये स्मार्ट वॉच इतनी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी नहीं लगी क्योंकि गाइज इसके पहले हमने dizo watch D का एक अनबॉक्सिंग शूट किया था। एंड गाइज इसकी जो प्राइस है, करंट प्राइसिंग 2999, इसके कंपैरिजन में मुझे ये वॉच यहाँ पे बढ़िया लगी कुछ एस्पेक्ट में। सो गाइस इन शॉर्ट इस वीडियो में हम इन दोनों का कंपैरिजन करने वाले हैं। एंड गाइस अगर आप प्लान कर रहे हो ना इन दोनों भी स्मार्ट वॉचेस में से कोई भी स्मार्ट वॉच परचेस करने के लिए, तो वीडियो को फॉर श्योर एंड तक पूरी तरीके से देखिए क्योंकि हर एक एस्पेक्ट के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। एंड गाइस इतनी लंबी बातचीत के बाद जो इंट्रो वाला पार्ट है एज यूजुअल मैं यहाँ पे भूल चुका हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं tech unboxing. एंड गाइस अगर आप फर्स्ट टाइम हो ना tech unboxing चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए क्योंकि हमारे चैनल पे ढेर सारा ऐसा टेक रिलेटेड कंटेंट आते रहता है। So guys without wasting any further ado, let's get started with the video. तो गाइस यहाँ पे ऑलरेडी मैंने dizo watch D की unboxing and review video upload की है। अगर किसी को इसकी वीडियो देखनी है तो आई बटन में लिंक मिल जाएगी। बट गाइस इस वीडियो में सबसे पहले यहाँ पे हम Amazfit Bip 3 की अनबॉक्सिंग करेंगे। सो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का बॉक्स पैकेजिंग आपको देखने मिलता है। एंड गाइस जैसे आप इसे अनबॉक्स करते हो यहाँ पे वो एक्चुअल स्मार्ट वॉच, एंड हमारे पास ब्लू कलर में स्मार्ट वॉच है। इनिशियल फर्स्ट इंप्रेशन बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट ये फील होती है। फिर गाइस यहाँ पे उन्होंने काफी बड़ा सा यूजर मैनुअल भी प्रोवाइड किया है। एंड यहाँ पे आपको फाइनली देखने मिलती है इसकी magnetic charging cable. So guys सबसे पहले हम करते हैं स्मार्ट वॉच को पावर ऑन। पावर ऑन होते ही यहाँ पे Amazfit की ब्रांडिंग आ चुकी है। क्यूआर कोड आपको देखने मिलता है इसके एप्लीकेशन का। फिर आपको जाना है ज़ेप एप्लीकेशन में, ऐड न्यू डिवाइस पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो क्यूआर कोड है उसे स्कैन करना है। स्मार्ट वॉच के ऊपर यहाँ पे पॉप आ जाता है, बस आपको उसे एक्सेप्ट करना है। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे स्मार्ट वॉच पेयर हो चुकी है। एंड पेयर होते ही यहाँ पे आपको एक फर्मवेयर अपडेट भी देखने मिलेगा। सो गाइस ये जो Amazfit Bip 3 smart watch है ना, ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट यहाँ पे फील होती है। अगर मैं वेट को लेके बात कर रहा हूँ ना तो 33 ग्राम्स का इसका टोटल वेट निकल के आता है। वैसे guys smart watch completely polycarbonate build के साथ आपको देखने मिलेगी। राइट हैंड साइड में यहाँ पे उन्होंने पावर ऑन बटन भी प्रोवाइड किया है। एंड आपको यहाँ पे कंप्लीटली सिलिकॉन रिप्लेसेबल स्ट्रैप्स भी देखने मिलेंगे। गाइस अगर मैं यहाँ पे dizo watch D के साथ इसे कंपेयर कर रहा हूँ ना तो dizo watch D में आपको कंप्लीटली है ना मेटालिक बॉडी देखने मिलती है। सो गाइस ओवरऑल यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट बिल्ड के कंपैरिजन में मुझे यहाँ पे मेटालिक बिल्ड बहुत ही ज्यादा पसंद आई। सो यहाँ पे मैं dizo watch D को डेफिनेटली बोल सकता हूँ better build quality. But yes एक चीज आपको ध्यान में रखनी कि dizo watch D का वेट जो है ना थोड़ा बहुत हैवी आपको देखने मिलेगा।
एंड गाइज दोनों भी स्मार्ट वॉचेस यहाँ पे 5 एटीएम वाटर रेजिस्टेंस के साथ आते हैं। सो डायरेक्टली आप पानी में इसे सबमर्ज करके रख सकते हो। सो गाइज Build Quality यहाँ पे पर्सनली मुझे dizo Watch D की बहुत ही बढ़िया लगी, स्पेशली प्राइस पॉइंट को कंसिडर करते हुए। Display को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे उन्होंने अमेज़फिट में 1.69 इंच का एलसीडी Display प्रोवाइड किया है, जिसका रेजोल्यूशन यहाँ पे निकल के आता है 240 बाई 280। ब्राइटनेस गाइस बहुत ही बढ़िया है इंडोर्स एंड आउटडोर्स में भी। And guys dizo watch D के अंदर आपको 1.8 इंच का Display उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है एंड इसका भी रेजोल्यूशन 240 बाई 286 निकल के आता है। एंड गाइस यहाँ पे dizo Watch D में 550 निट्स की ब्राइटनेस ऑफिशियली कंपनी ने यहाँ पे डिक्लेयर की है। सो गाइस ब्राइटनेस है ना दोनों भी स्मार्ट वॉचेस की यहाँ पे बहुत ही बढ़िया निकल के आती है। बट गाइस 3499 में आपको 1.69 इंच का Amazfit display provide कर रहा है एंड 2999 की प्राइस में dizo Watch D यहाँ पे आपको 1.8 इंच का Display ऑफर कर रहा है। गाइस कलर एक्यूरेसी की अगर मैं बात करूँ ना दोनों भी स्मार्ट वॉचेस की, तो मुझे dizo Watch D की कलर एक्यूरेसी यहाँ पे बहुत ही बढ़िया लगी। आप सामने यहाँ पे देख सकते हो जो कलर्स है अमेज़फिट में थोड़े बहुत फेडेड आपको देखने मिलेंगे, बट गाइस कलर की डेप्थ है ना dizo Watch D में बहुत ही बढ़िया निकल के आती है। सो गाइस Display वाइज भी मुझे यहाँ पे पर्सनली dizo Watch D का Display बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। एंड गाइस यहाँ पे मैं डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ क्योंकि यहाँ पे हमारी टीम भी हंस रही है। गाइस ये कोई भी है ना स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ऐसा नहीं कि डीजो ने हमें यहाँ पे पैसे दिए कि भाई हमारे घड़ी की तारीफ करो, या फिर अमेज़फिट ने बोला है कि नहीं अमेज़फिट क्यों बोलेगा मुझे, अमेज़फिट तो खरीदी हुई है। मतलब देखो गाइस सिंपल चीज़ बता रहा हूँ, कोई भी ऐसा पेड वीडियो नहीं, उसके लिए ऐसा खुल के बात कर सकते हैं।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
सो, खुल के यहाँ पे रिव्यू देने वाले हैं। एंड यस Watch UI तो dizo Watch D का आपने देखा ही होगा रिव्यू में। अभी हम बात करेंगे amazfit Bip 3 के Watch UI को लेके। सो गाइस सबसे पहले यहाँ पे आपको होम स्क्रीन देखने मिलता है एंड बस यहाँ पे आपको टैप करके प्रेस करके रखना है। एंड फिर यहाँ पे जो डिफरेंट डिफरेंट वॉच फेसेस है ना उन्हें आप डायरेक्टली सेट कर सकते हो। ऊपर से नीचे स्वाइप करते एज यूजुअल गाइस यहाँ पे आपको क्विक एक्सेस सेटिंग्स देखने मिलते हैं। फिर यहाँ पे ब्राइटनेस, अलार्म सारी चीज़ें आप सेट कर सकते हो। Battery लाइफ भी यहाँ पे आपको विजिबल हो जाती है। And yes guys right hand side में स्वाइप करते हैं यहाँ पे आपको ढेर सारे विजिट्स देखने मिलते हैं, जैसे कि एक्टिविटी हो गया, heart rate, S P O two, stress monitoring, P A I, फिर यहाँ पे वेदर फोरकास्ट हो गया एंड म्यूजिक का मेन्यू। गाइज इसे आप कस्टमाइज भी कर सकते हो। And guys power on button को प्रेस करते ही यहाँ पे सबसे पहले आपको मेन मेन्यू देखने मिलता है जहाँ पे एक्टिविटी गोल उन्होंने प्रोवाइड किया है। फिर पी ए आई आपको देखने मिलता है, heart rate, sleep monitoring, workout में गाइज यहाँ पे आपको 60 प्लस वर्कआउट मोड्स उन्होंने प्रोवाइड किए। एंड गाइज यहाँ पे मैंने वर्कआउट में ना ढेर सारे वर्कआउट मोड्स यहाँ पे एक्सप्लोर किए, बट एज सच है ना यहाँ पे कोई भी स्विमिंग का वर्कआउट मोड उन्होंने इंक्लूड नहीं किया है। अगर मैं यहाँ पे आउटडोर स्पोर्ट्स आपको बताऊँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको डिफरेंट वाटर स्पोर्ट्स देखने मिलते हैं, बट यहाँ पे उन्होंने स्विमिंग का वर्कआउट मोड इंक्लूड नहीं किया है। सो गाइज ये चीज़ अगर होती तो और भी ज़्यादा मज़ा आता था। खैर कोई बात नहीं, नीचे की तरफ यहाँ पे workout history, S P O two, stress monitoring, breathing exercise Female menstrual health cycle reminder भी उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है। टू do list का भी ऑप्शन आपको देखने मिलता है, तो आप लिस्ट यहाँ से ऐड कर सकते हो। अलार्म को यहाँ से आप सेट कर सकते हो। सेटिंग से ऑप्शन में वॉच फेस आप सेट कर सकते हो। स्क्रीन टर्न ऑन टाइम आपको सिर्फ 15 सेकंड्स का इसके अंदर देखने मिलता है। एंड गाइस ढेर सारे सेटिंग्स के ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। प्रेफरेंस में यहाँ पे जो विजेट्स है उसे भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। वाइब्रेशन स्ट्रेंथ हो गई, time format, date format and यहाँ पे सिस्टम सेटिंग्स में अबाउट, रीसेट, रीबूट सारी चीज़ें आपको देखने मिलती है। एंड यस, यहाँ पे मोर ऑप्शन में आप देख सकते हो weather forecast, music control and yes कुछ इस तरीके से जो नोटिफिकेशन है वो भी यहाँ पे पॉप हो जाता है। एंड जैसे मैंने बताया मोर सेटिंग में यहाँ पे weather forecast, music control, countdown, stop watch, world clock का भी ऑप्शन आपको देखने मिलता है। फिर यहाँ पे camera shutter and find my phone. So guys काफ़ी बढ़िया एंड रिफाइंड यूआई आपको देखने मिलता है इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच में। सो गाइस यहाँ पे जो Amazfit का Watch UI था ना, बहुत ही बढ़िया लगा, नो डाउट। बट गाइस एक चीज़ यहाँ पे वर्कआउट में ना कोई भी स्विमिंग का वर्कआउट मोड इन्होंने इंक्लूड नहीं किया था। मतलब मैंने बहुत बार उसे ढूंढा कि स्विमिंग का वर्कआउट मोड कहाँ पे है, बट पर्सनली मुझे नहीं मिला। तो भाई हमारे टीम मेंबर को यहाँ पे बुलाते हैं, आ जाओ देखो इसके अंदर आपको स्विमिंग का वर्कआउट मोड देखने मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। Guys five A T M water resistant smart watch है एंड स्विमिंग का वर्कआउट मोड ही नहीं है। वैसे गाइस dizo watch D के अंदर आपको स्विमिंग का वर्कआउट मोड देखने मिलता है एंड स्विमिंग गाइस एक रेगुलर एक्सरसाइज है, सब लोग करते ही हैं, तो देना चाहिए था।
नहीं है सर।
अरे पूरा ढूंढो सही से, इतने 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 टाइम में ढूंढ रहे, नहीं तो सब्सक्राइबर को लगेगा है और मुझे बोल रहा है, मत बताओ, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखो तो सच्ची सच्ची चेक करने बोल रहा हूँ मैं तो।
नहीं, सच में नहीं है।
बड़ी तेज टीम है हमारी, साठ स्पोर्ट्स मोड ऐसा पाँच सेकंड में चेक करती है। क्या नहीं मिला? नहीं मिला। तो देखो गाइज यहाँ पे हमने टीम ने भी चेक किया, बट यहाँ पे कोई भी है ना स्विमिंग का वर्कआउट मोड हमें देखने नहीं मिल रहा था फाइव एटीएम वाटर रेजिस्टेंस होने के बावजूद। एंड गाइज यहाँ पे अगर मैं हेल्थ ट्रैकिंग पैरामीटर्स की बात कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे Amazfit के अंदर उन्होंने continuous heart rate monitoring provide किया है एंड आप देख सकते हो हार्ट रेट ट्रैकिंग यहाँ पे बहुत ही बढ़िया आपको देखने मिलता है। उसी के साथ S P O two monitoring भी प्रोवाइड किया है। And guys S P O two monitoring में ना स्मार्ट वॉच बहुत ही टाइट आपको वेयर करनी पड़ती है, तो दो तीन बार हमने चेक किया तो रीडिंग नहीं आई। सिमिलरली स्ट्रेस मॉनिटरिंग में भी हमें रीडिंग देखने नहीं मिल रही थी, बट फिर गाइज ऐसा थोड़ा टाइट पकड़ के वॉच हमें एस पी ओ टू की रीडिंग मिली जो मुझे एक्यूरेट लगी। एंड ये स्ट्रेस मॉनिटरिंग ऐसा टाइट पकड़ के भी हमें रीडिंग नहीं मिल रही थी। सो गाइज ये सारे पैरामीटर्स उन्होंने प्रोवाइड किया एंड इंटेंसिव टेस्ट तो यहाँ पे बनती है, तो यहाँ पे हमने टेबल पे प्लेस किया था। सो हार्ट रेट हो गया, स्ट्रेस हो गया या फिर एस पी ओ टू हो गया, क्लियरली प्रॉम्प्ट आपको देखने मिलेगा wear the smart watch properly. So guys health tracking parameter wise यहाँ पे Amazfit बहुत ही बढ़िया तरीके से परफॉर्म करता है एंड dizo watch D भी परफॉर्म करता है। सिर्फ गाइस dizo watch D में आपको स्ट्रेस मॉनिटरिंग का फैक्टर देखने नहीं मिलता है। बट गाइस अगर मैं यहाँ पे वर्कआउट मोड्स की बात कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे Amazfit के अंदर आपको सिर्फ सिक्सटी वर्कआउट मोड्स देखने मिलते हैं, जबकि यहाँ पे dizo watch D में उन्होंने hundred and ten plus workout modes यहाँ पे इंक्लूड किए हैं। So no doubt guys workout modes आपको dizo watch D में ही ज़्यादा बढ़िया देखने मिलेंगे। एंड गाइस अगर मैं यहाँ पे Notifications की बात कर रहा हूँ ना, तो Amazfit के अंदर यहाँ पे आपको क्विक Notifications देखने मिलते हैं एंड यहाँ से आप कॉल को रिजेक्ट कर सकते हो या फिर एक्सेप्ट कर सकते हो। प्लस गाइस यहाँ पे Amazfit ने क्विक रिप्लाई का भी ऑप्शन इसके अंदर प्रोवाइड किया है, जो यहाँ पे आपको dizo watch D के अंदर देखने नहीं मिलता है। So no doubt guys notification wise Amazfit यहाँ पे बहुत ही बढ़िया निकल के आती है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, मतलब जब भी मुझे एस एम एस रिसीव होता है ना, बड़े से बड़ा एसएमएस डायरेक्टली मैं Amazfit smart watch के ऊपर यहाँ पे रीड कर सकता हूँ एंड dizo watch D के ऊपर सिर्फ एट टू टेन वर्ड्स का ही एसएमएस में रीड कर सकता हूँ। सो यहाँ पे Amazfit notification wise clear clear winner है। कहाँ तो विनर बनाओ इसको, कहाँ तो बनाओ, बट ठीक है, एक जगह जीता है, अच्छा लगा मेरे को नोटिफिकेशन। एंड गाइस फाइनली हम बात करेंगे बैटरी को लेके। सो यहाँ पे Amazfit के अंदर उन्होंने 280 mAh की बैटरी प्रोवाइड की है एंड टिपिकल यूज के सिनारो पे आपको 7 डेज की बैटरी लाइफ यहाँ पे देखने मिलेगी। And guys Dizo watch D के अंदर आपको 350 mAh की बैटरी देखने मिलती है एंड टिपिकल यूज के सिनारो पे ना आपको 10 डेज की बैटरी लाइफ यहाँ पे देखने मिलेगी। सो गाइज यहाँ पे तो clear clear winner Dizo watch D ही निकल के आती है, क्योंकि बैटरी लाइफ भी ज़्यादा है एंड वर्किंग टाइम भी बहुत ही ज़्यादा आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। एंड गाइज फाइनली हम बढ़ते हैं यहाँ पे Zepp application के यूआई की तरफ, जो Amazfit का App UI है। वैसे इसका App UI आपको इसी के वीडियो में जाके चेक करना है। सो गाइस ये है Zepp application and सबसे पहले यहाँ पे आपको ढेर सारे विजेट्स देखने मिलते हैं, जैसे कि आपने कितने स्टेप्स लिए, आपका स्लीप डेटा क्या था, आपका कंटिन्यूस हार्ट रेट मॉनिटरिंग हो गया, PAI आपको देखने मिलता है। एंड यस यहाँ पे हमने आउटडोर वॉकिंग भी इसमें टेस्ट किया था एंड इसके अंदर आपको इन ऐप जीपीएस भी देखने मिलता है। आप देख सकते हो कितना मैप हमने यहाँ पे कवर किया है वो आपको देखने मिलता है। एंड गाइस यहाँ पे चार्ट फॉर्म में भी बहुत ही डिटेल में इंफॉर्मेशन आपको देखने मिलेगी एंड यहाँ पे जो हार्ट रेट जोन्स थे वो आपको विजिबल हो जाते हैं। फिर गाइस ढेर सारी इन्फॉर्मेशन है, जैसे आप देख सकते हो कैडियंस हो गया, स्ट्राइक्स हो गया, लैब्स हो गए, वो सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल में आपको यहाँ पे देखने मिलती है। एंड गाइस यहाँ पे आपको इन ऐप जीपीएस देखने मिलता है। सो गाइस ये बहुत ही बढ़िया बात है। एंड गाइस यहाँ से आप वॉकिंग हो गया, आउटडोर रनिंग, साइकिलिंग को ट्रिगर कर सकते हो। वॉच फेसेस गाइस यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, N number of watch faces यहाँ पे आपको देखने मिलेंगे। एंड जी हाँ गाइस यहाँ पे उन्होंने कस्टमाइजेबल वॉच फेस का भी ऑप्शन इसके अंदर प्रोवाइड किया है, जो मेरे हिसाब से बहुत ही बढ़िया बात है। उसी के साथ नीचे की तरफ यहाँ पे आप विजेट्स को भी इसमें एडिट कर सकते हो। एंड हेल्थ सेक्शन में आप देख सकते हो डायरेक्टली आप वर्कआउट को यहाँ पे ट्रिगर कर सकते हो, आपका टारगेट सेट कर सकते हो। एंड प्रोफाइल में आप देख सकते हो Amazfit Bip 3 यहाँ पे कनेक्टेड है, बैटरी लाइफ यहाँ पे आ चुकी है। हेल्थ मॉनिटरिंग सेक्शन में आप हार्ट रेट हो गया, स्लीप मॉनिटरिंग हो गया, स्ट्रेस मॉनिटरिंग हो गया, उसे भी सेट कर सकते हो 24/7 पैरामीटर्स पे। एंड नोटिफिकेशन एंड रिमाइंडर्स को यहाँ से हमने एनेबल किया है। गाइस डिफरेंट एप्लीकेशन के नोटिफिकेशंस को आप एनेबल कर सकते हो, watch face, vibration settings, watch settings आपको देखने मिलते हैं। एंड यहाँ पे डिफरेंट एप्लीकेशन के सेटिंग्स भी प्रोवाइड किए हैं। फाइंड माय वॉच का ऑप्शन आपको देखने मिलता है। फिर यहाँ पे रियल टाइम मॉनिटरिंग, सारी चीज़ें गाइस यहाँ से आप कस्टमाइज कर सकते हो। एंड फर्मवेयर भी आप देख सकते हो, लेटेस्ट फर्मवेयर पे है हम लोग यहाँ पे। एंड गाइज यहाँ पे अगर हम होम पेज में जाएंगे तो नीचे की तरफ भी यहाँ पे आपको ऐप अलर्ट्स का सेक्शन देखने मिलता है, जहाँ पे आप डिफरेंट एप्लीकेशन के नोटिफिकेशंस को एनेबल कर सकते हो। सो गाइज नो डाउट ये जो Zepp application है ना बहुत ही रिफाइंड आपको देखने मिलेगा। सो, वैसे गाइज टाइम है Final Conclusion का, हर एक एस्पेक्ट के बारे में यहाँ पे हमने डिस्कस किया है। एंड भाई हमारे हाथ दुखने लगे इन दोनों घड़ियों को पकड़ के, तो अभी के लिए ऐसे साइड में रखते हैं इन्हें। सो, वैसे तो गाइज हर एक पैरामीटर, हर एक एस्पेक्ट के बारे में यहाँ पे हमने डिस्कस किया है। And most of the time यहाँ पे dizo watch D है ना बहुत ही बढ़िया निकल के आते हैं। हालांकि कुछ फैक्टर्स ऐसे भी है जहाँ पे Amazfit यहाँ पे जीतता है, जैसे कि नोटिफिकेशन वाला पार्ट हो गया। बट गाइज क्लियर मतलब clear confusion. So guys in short यहाँ पे जो कंफ्यूजन है आपका क्लियर हो चुका होगा कि कौन सी स्मार्ट वॉच यहाँ पे आपको परचेस करनी है। वैसे डिसीजन गाइज कंप्लीटली आपका है। DIZO परचेस करना है DIZO परचेस कीजिए, Amazfit परचेस करना है Amazfit परचेस कीजिए। सो गाइज Amazfit की प्राइसिंग आपको बता दूँ 3499 एंड DIZO की प्राइसिंग है 2999। सो यहाँ पे पाँच सौ रुपये का प्राइस ब्रैकेट का डिफरेंस है यहाँ पे। सो लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आपकी मर्जी है गाइज, परचेस करना है करो, नहीं करना है नहीं करो। बट गाइज वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना, क्योंकि ऐसा बहुत रिसर्च किया है मैंने यहाँ पे, मतलब दोनों भी घड़ियों पे इतने टाइम से रिसर्च चल रहा है। एंड यस एंड गाइज बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।